नमस्कार, आप देख रहे हैं KHABAR MEDIA. दोस्तों, सुशांत सिंह राजपूत केस में अभी हाल ही में एनसीबी की टीम ने एक शख्स को गिरफ्तार किया है और आपको बता दें, इस शख्स की गिरफ्तारी के बाद से पूरी तरह से बवाल मचा हुआ है, क्योंकि जिस शख्स को एनसीबी की टीम ने गिरफ्तार किया है, इसके बाद कहा जा रहा है कि यही शख्स अब सुशांत सिंह राजपूत केस में कई सारे बड़े नामों का खुलासा करने वाला है और यही शख्स बताएगा कि सुशांत सिंह राजपूत के साथ क्या हुआ था। जी हाँ, बहुत ध्यान से आप सभी इस वीडियो को देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आप सभी को पता चलने वाला है कि सुशांत सिंह राजपूत केस में लगातार एक के बाद एक बड़े खुलासे हो रहे हैं और अब देखने को मिल रहा है कि अभी हाल ही में एनसीबी की टीम ने एक शख्स को गिरफ्तार किया है जिसका नाम साहिल शाह है। जी हां, आपको बता दें, ये शख्स लगातार फरार चल रहा था। जब से सुशांत सिंह राजपूत इस दुनिया को छोड़कर गए थे तभी से ही ये शख्स अभी तक पकड़ में नहीं आ पाया था और कहा जा रहा है कि इसको सुशांत सिंह राजपूत केस की कई बड़ी जानकारियां भी हैं और इसके बाद भी एनसीबी के हाथ से बचने का हर संभव प्रयास कर रहा था। लेकिन अब इसी बीच एनसीबी की टीम ने जब इस शख्स को गिरफ्तार किया है तो आने वाले दिनों में अब ना सिर्फ सुशांत सिंह राजपूत का केस सुलझ जाएगा, बल्कि ये भी पता चल जाएगा कि सुशांत सिंह राजपूत को किन लोगों ने खत्म किया और क्या वजह थी। एनसीबी की टीम इस शख्स की गिरफ्तारी को एक बहुत बड़ा हथियार बता रही है और एनसीबी का मानना है कि अब आने वाले दिनों में ना सिर्फ सुशांत सिंह राजपूत का केस सुलझ जाएगा, बल्कि मुजरिमों को आप सभी जेल के पीछे भी देखने वाले हैं। आपको बता दें, ये शख्स बेहद ही शातिर है और ये तभी से फरार चल रहा था जब से सुशांत सिंह राजपूत इस दुनिया को छोड़कर गए थे और ये तुरंत ही जैसे ही सुशांत सिंह राजपूत खत्म होते हैं ये दुबई फरार हो जाता है और इसके साथ के बहुत सारे लोगों को एनसीबी की टीम ने गिरफ्तार भी किया था। हालांकि ये एक मुख्य आरोपी था और इस वजह से अभी तक सुशांत का केस सुलझ नहीं पा रहा था। अब एनसीबी की टीम का मानना है कि जब साहिल शाह की गिरफ्तारी हो गई है तो इसके बाद और भी कई सारे बड़े नाम सामने आने वाले हैं और साहिल शाह अब जिनके भी बारे में खुलासा करेगा उनकी भी गिरफ्तारी हो सकती है। इतना ही नहीं, साहिल शाह से एनसीबी को यह भी उम्मीद है कि सुशांत सिंह राजपूत के कातिलों तक पहुंचने में अब बहुत ज़्यादा आसानी होने वाली है। आपको बता दें, 14 जून 2020 को सुशांत सिंह राजपूत इस दुनिया को छोड़कर चले गए थे और उसके बाद से लेकर अभी तक इस केस में ना जाने कितने लोगों से पूछताछ हो चुकी है और कई लोगों की गिरफ्तारी भी हुई है और कुछ लोग अभी भी जेल के अंदर बंद हैं। लेकिन बावजूद इसके अभी तक सुशांत सिंह राजपूत का जो केस है वो सुलझने का नाम नहीं ले रहा और इसी वजह से एनसीबी की टीम को और भी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही है। और CBI ने भी अभी तक सुशांत सिंह राजपूत के इलेक्ट्रॉनिक गैजेट से कई तरह के सबूत कलेक्ट किए हैं, जिसमें सुशांत सिंह राजपूत के लैपटॉप से कई सारी जानकारी मिली है, तो वहीं सुशांत सिंह राजपूत के सोशल मीडिया से कई तरह की जानकारी सामने आई है। लेकिन बावजूद इसके अभी तक ये केस पूरी तरह से सुलझ नहीं पाया और इसी वजह से एनसीबी और CBI की टीम पर भी तरह-तरह के सवाल उठ रहे हैं। लेकिन आने वाले दिनों में अब ये केस जरूर सुलझेगा, क्योंकि CBI की टीम जिस तरह से लगातार मेहनत कर रही है, इससे एक बात तो क्लियर हो जाती है कि अब सुशांत सिंह राजपूत का केस बहुत ही जल्द सुलझने वाला है और सुशांत सिंह राजपूत के कातिलों को आप सभी बहुत जल्द जेल के पीछे देखने वाले हैं। अब साहिल शाह जिसकी गिरफ्तारी हुई है अभी हाल ही में और जिसको एनसीबी ने दबोचा है, अब ये बताएगा कि सुशांत सिंह राजपूत को किन लोगों ने खत्म किया और इसके पीछे उन लोगों की क्या मंशा थी। यानी कुल मिलाकर देखा जाए तो अब सुशांत सिंह राजपूत के केस को सुलझने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा और कातिल बहुत जल्द आप सभी को जेल के पीछे नजर आने वाले हैं। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।